आज का टॉपिक क्या चीज है AP के अगर in प्राक्रिट संख्यां का योग ज्याद करना हो तो इससे हम कैसे ज्याद कर सक्ते हैं इसके लिए जो फर्वूला होता है क्या चीज वन बाइ टु एन इंटु ण पलस वन बोल सकते हैं या नवाइ टु इन पर लाश वन होता है तो व जिससे हम लोग कोई चीज को count करते हैं ठीक है तो प्रथम नेचरल नमर की बात कर रहा है यहां पर तो लिखें कि हम लोग क्या चीज प्रथम कि इन प्राकिर्थ संख्याएं प्राकिर्थ शंख्याएं क्या हो सकती है तो प्राकृत संख्याएं होगी प्रथम इन प्राकृत संख्या क्या है क्या है तो 1,2,3,4 and so on कहा तक जाएगा इन तक जाएगा हमें ग्यात करना क्या चीज इन प्राकृत संख्याओं का योग तो यहां हम लोग क्या देख रहे हैं AP का first term तो A बराबर मेरे पास क्या है 1 और difference का बात करेंगे तो क्या देखेंगे 2-1 यानि कि देगा 1 natural number का difference भी 1 ही आता है ठीक है और हम लोग formula क्या पर चुके हैं कि शुत्र हम लोग क्या जानते हैं शुत्र SN बराबर होता है formula N by 2 into 2A plus N minus 1 into D तो इसमें हम लोग value को पूट करते हैं N by 2 N term था तो N term ठीक है और 2 तो 2 और A प्रथम पत क्या है मेरा 1 है तो 1 plus N minus 1 into difference कितना का मेरा चला था 1 का यहांसे देखिएगा फर्मुला बन क्या है N by 2 into यहांसे बर जाता है कितना 2 plus 1 से multiply करेंगे N में तो देगा N 1 से minus 1 में तो minus 1 और यहांसे आप लोगों को फर्मुला दिखिए रहा होगा कि N by 2 into यहांसे देख सकते क्या चीज़ देखते है N ठीक है 2 में से 1 गया तो 1 तो क्या बन गया फर्मुला कि सोरी 2 में से 1 जागा तो क्या हो जागा पर्मुला कि बन क्या है N by 2 into N plus 1 यहनि पर्थम अता हम बोल सकते हैं क्या चीज़ अता पर्थम इन प्राकृत संख्या का योग प्राकृत संख्याओं का योग फल जो होता है वो क्या होता है N by 2 into N plus 1 होता है तो आसा करते हैं आपको बिल्कुल समझ में आया होगा